नमस्कार दोस्तों, बोर्ड एग्जाम आने वाले हैं, तो क्लास ट्वेल्थ के लिए माइक्रो एंड मैक्रो economics, ये आज हम ये वाला चैप्टर ले रहे हैं। ये चैप्टर का नाम आप देख सकते हैं, आपको दिख रहा होगा। तो एग्जाम से पहले एक फाइनल रिवीजन मैं आपका करवा रहा हूँ। तो economics में मैं चैप्टर्स लाऊंगा, अभी आज पहला चैप्टर्स करते हैं हम, और मैं कोशिश करूंगा कि मैं सारे चैप्टर्स को कवर कर सकूं, सारे चैप्टर का फाइनल रिवीजन करा सकूं। और यदि आप ये क्वेश्चंस कर लेते हैं तो आपका चैप्टर ये कवर हो जाएगा, इसमें जो मैं क्वेश्चंस और ऑब्जेक्टिव्स करा रहा हूँ, ठीक है। एक बात को मैं फिर से रिपीट कर दूं, मैं कोशिश करूंगा, आई एम नॉट श्योर कि मैं पूरे चैप्टर्स करा पाऊंगा या नहीं, पर मैं जितना करा रहा हूँ, जितने मेरे इसमें दम है, आप उसका फायदा उठाइए। क्लियर है? जिसको ये वीडियो पूरा नहीं देखना है वो अभी जा सकता है इस वीडियो को लाइक करके। और चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। तो जैसे कि आप देख रहे हैं, सबसे पहले हम ऑब्जेक्टिव्स में आपको पढ़ाऊंगा इस चैप्टर के पूरे ऑल ओवर इंडिया में। यदि ये चैप्टर आपके बुक में है क्लास ट्वेल्थ कॉमर्स में या किसी अन्य बीकॉम में भी, तो भी आप ये, अ, मेरे से पढ़ सकते हैं ये वाली क्लास में, ठीक है। दोस्तों मैं आपको सिर्फ और सिर्फ, अ, इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव्स कराऊंगा, तो स्टार्ट करते हैं। माइक्रो, micro economics की स्टडी, अ, में हम क्या करते हैं, तो हम इंडिविजुअल इकोनॉमिक यूनिट्स की स्टडी करते हैं। मैं बड़ा ही, अ, सरल सा मतलब आपको बता देता हूँ। माइक्रो में हम इंडिविजुअल की स्टडी करते हैं, मतलब एक एक करके स्टडी करते हैं, और मैक्रो में हम ग्रुप की स्टडी करते हैं, है ना। उसमें एक जना नहीं रहता, उसमें दो तीन चार पाँच छः जने होते हैं, उसके बाद हम, अ, स्टडी कर पाते हैं, ठीक है। बस इतना समझ लो आप, आपका काम हो जाएगा। micro economics में हम एक एक करके स्टडी करते हैं, मतलब इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल की स्टडी करते हैं, इंडिविजुअल इकोनॉमिक यूनिट्स, इसका आंसर हो जाएगा पहले वाले का। सेकंड पे चलते हैं। सेकंड वाला है micro economics and macro economics both are तो कॉम्प्लीमेंट्री टू ईच अदर हैं। दोस्तों मैं एक बार फिर से आपको क्लियर कर दूं, वैसे मैं एक वीडियो बना चुका था, एक सेपरेट वीडियो बना चुका था कि मैं ये वाला वीडियो लेके आऊंगा। मैं आपको एक बार फिर से क्लियर कर दूं कि ये जो मैं आपको ऑब्जेक्टिव्स करा रहा हूं ये एग्जाम पर्पस के लिए हैं, और ऑल ओवर इंडिया में जितने भी क्लास ट्वेल्थ में बच्चे हैं, कॉमर्स में हैं, और जो मेरी भाषा समझ पा रहे हैं, उनके लिए सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। मैं सिर्फ इंपॉर्टेंट करा रहा हूँ। Okay, this is the premium content. Okay, तो it is a complementary to each other. Complementary to each other का मतलब ये है कि micro economics मैक्रो पे डिपेंड है और मैक्रो economics micro पे डिपेंड है। मैं मतलब समझाता हूँ, जैसे कि कार और पेट्रोल, आप कार में पेट्रोल नहीं डालोगे या डीजल नहीं डालोगे तो कार चलेगी नहीं, और यदि पेट्रोल को आप ऐसे ही उड़ाते रहोगे तो भी कार चलेगी नहीं। समझ में आ गया बात? तो दोनों एक दूसरे से रिलेटेड है पूरी तरीके से। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। हम आगे बढ़ते हैं। द वर्ड economics, ये बहुत ज़्यादा क्लोजली कौन से वर्ड से कनेक्टेड है, तो स्कारसिटी, ठीक है। economics स्कारसिटी से क्लोजली रिलेटेड है। स्कारसिटी का मतलब होता है कमी, बस इतना समझना है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। Opportunity cost is the cost of next best alternative foregone. थोड़ा सा अपॉर्चुनिटी कॉस्ट समझा देता हूं तो ये वाला क्वेश्चन क्लियर हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, एक लेबर है, उसको एक जगह एक हज़ार रुपये मिल रहे हैं और एक दूसरी जगह, अ, भी आप उसको एक हज़ार रुपये मिल रहे हैं। अब मान के चलिए एक जगह काम ज़्यादा है और एक जगह काम कम, तो डेफिनेटली वो काम कम वाली जगह को ही चुनेगा। तो इसी को कहते हैं हम अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, और इसके ज़्यादा कुछ, इसके अलावा कुछ भी नहीं। तो cost of next best alternative, मतलब हमारे पास दो ऑप्शन है, दोनों जगह सैलरी सेम है, हम कोई एक बेस्ट, अ, ऑप्शन चुनेंगे। क्लियर है? क्लियर है? यहाँ पे कुछ बच्चे सोच रहे होंगे कि अपॉर्चुनिटी कॉस्ट बहुत हल्के में समझा दिया मैंने। दोस्तों एग्जाम आने वाले हैं, इसलिए जल्दी जल्दी कॉन्सेप्ट क्लियर कराने की कोशिश है। तो आपको जो समझाया है वो गलत नहीं है, एकदम सही है, तो आप इसको लेकर आगे चल सकते हैं और यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, ये जो भी ऑब्जेक्टिव्स मैं आपको करवा रहा हूँ, इसके बाद हम क्वेश्चंस भी करेंगे। आगे बढ़ते हैं।
द फंडामेंटल इकोनॉमिक प्रॉब्लम जो हम फेस करते हैं हमारे देश में वो कौन सी है? वांट्स ज़्यादा हैं, जैसे कि आप हो मैं हूँ, अभी मान के चलो मेरे सामने मैगी रखी हो और मेरे को कोई फ्रेंड बोले चले यार पनीर खाने चलते हैं या फिर बर्गर खाने चलते हैं या पिज़्ज़ा खाने चलते हैं, तो मेरी तुरंत भूख बढ़ जाएगी और मैं चला जाऊंगा। तो अनलिमिटेड वांट्स है और स्कारसिटी ऑफ रिसोर्सेज है, मतलब रिसोर्सेज संसाधन कम है, कमी है उनकी। बस आपको ये समझना है कि फंडामेंटल इकोनॉमिक प्रॉब्लम क्या है, तो यही प्रॉब्लम है बस, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> तेरहवा, which part of economic theory aims to determine income and employment level of the economy. तो मैक्रो economics है, बस इसको इतना ही समझना है कि कौन से पार्ट की economic theory aims to determine करती है इनकम एंड एम्प्लॉयमेंट के लेवल को, तो मैक्रो economics करती है। बस इससे ज़्यादा इसमें कुछ नहीं समझने वाली बात है, थोड़ा सा इसमें रटेंगे, थोड़ा सा समझेंगे और पेपर में अच्छा करके आएंगे। आगे बढ़ते हैं। और जब भी आपको एम्प्लॉयमेंट की बात आए ना तो हमेशा मैक्रो economics ही अधिकतर लगता है, तो इसलिए भी आप मैक्रो economics लगाएंगे। आगे बढ़ते हैं। स्मॉल वेरिएबल की, वेरिएबल्स की स्टडी में क्या करते हैं हम, डेफिनेटली माइक्रो करते हैं, तो ये एक करके स्टडी होती है। Micro economics study the composition of total output, इसको ये इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पे चलते हैं, सातवां वाला पढ़िए। Economic growth is a subject of, is a subject of macro economics analysis. याद रखिएगा इकोनॉमिक की ग्रोथ ये किस चीज़ का सब्जेक्ट है, मैक्रो economics एनालिसिस। याद रखिएगा जब हम देश की तरक्की, उसकी ग्रोथ और इन सब के बारे में बात करते हैं ना, तो ये मैक्रो economics में ही करेंगे हमेशा। The study of macro economics is essential to know, essential to know क्या, essential to know whole economy. याद रखिए जैसे कि मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में, micro economics पर्टिकुलर हम particular firm particular house hold मतलब एक एक करके करते हैं, और मैक्रो economics में हम ग्रुप में करते हैं। तो यहाँ पे W H O L E whole आएगा इसका आंसर। देखिए एट्थ का आंसर आपको लिखा हुआ है और सेवन्थ का मैक्रो था। आगे बढ़ते हैं। और ये बुक के हिसाब से मैं पढ़ा रहा हूँ, तो इसमें यदि कोई मिस्टेक हो, वैसे तो मैं पूरे ध्यान रखूंगा इस चीज़ का, पर मिस्टेक हो तो उसको खुद से सॉल्व करके कमेंट कॉलम में कमेंट जरूर करना कि भैया इसमें ये वाला नहीं आना था, इसमें ये वाला आना था, ठीक है ना, क्योंकि मैं आप ही तरह, आप ही लोगों की तरह इंसान हूँ। गलतियाँ अगर थोड़ा बहुत बुक में हो जाए या मेरे से हो जाए तो आप कमेंट कॉलम में कमेंट करके उसको करेक्ट जरूर करिए। आगे बढ़ते हैं। Micro economics is not helpful, is not helpful in solving. Micro economics कौन सी प्रॉब्लम को सॉल्व करने में, करने के लिए नहीं है, वो उसमें मतलब मदद नहीं कर पाती, तो कौन सी है, इंटरनेशनल, याद रखिएगा, हाँ ना। तो जैसे कि मैंने आपको बात कहा कि वो सिंगल एंटिटी की ही करती है स्टडी। आगे बढ़ते हैं। Micro and macro economics both are complementary, यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट्री आ जाएगा या इंटरडिपेंडेंट आ जाएगा, इंटरडिपेंडेंट एक दूसरे पे ये निर्भर है। आगे बढ़ते हैं। दोस्तों मैं आपको मैच द फॉलोइंग नहीं करा पाऊंगा, उसका कारण ये है कि उसमें आंसर्स नीचे रहते हैं, तो मैच द फॉलोइंग हम नहीं करेंगे, इज दैट सिंपल. और हम आप जो मैं आपको जो कॉन्सेप्ट पढ़ा रहा हूँ, जो कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ फिल्म फिल इन द ब्लैंक्स के साथ या फिर चूज द करेक्ट ऑप्शन के साथ, उन कॉन्सेप्ट को ध्यान में रख के जो मैच द फॉलोइंग में आएंगे आप उसको कर ले जाओगे, परेशान मत होना। आगे बढ़ते हैं। Who brought the concept of scientific socialist, scientific socialist का कॉन्सेप्ट कौन का है या कौन लाया, तो हम बोलेंगे कार्ल मार्क्स, ठीक है। इसका आंसर आपको मिल जाएगा डी, कार्ल मार्क्स। आगे बढ़ते हैं। Which economy comprises the merits of capitalist and socialist, मतलब इनकी अच्छाइयाँ, कौन सी में अच्छाइयाँ हैं, सुनना है क्वेश्चन को समझना। Which economy comprises the merits capitalist and socialist. तो कैपिटलिस्ट क्या होता है? कैपिटलिस्ट का मतलब होता है प्राइवेट और सोशलिस्ट का मतलब होता है पूरी तरीके से गवर्नमेंट। तो इनके दोनों के मेरिट्स किसमें है? मिक्स्ड इकोनॉमी में, जो कि हमारी है, इंडिया की है, हमारे देश की मिक्स्ड इकोनॉमी। इंडिया की कैसी इकोनॉमी है? मिक्स्ड इकोनॉमी। आगे बढ़ते हैं। एच वाला, by whom the central problem are solve solve in socialist economy. Central problem are solve in socialist economy, तो इसका आंसर है इकोनॉमिक प्लानिंग। तो सोशलिस्ट इकोनॉमी जो सेंट्रल प्रॉब्लम है कैसे सॉल्व करेंगे हम? इकोनॉमिक प्लानिंग से। आगे बढ़ते हैं। Which type of economy is adopted by India? तो जैसे कि मैंने आपको भी बताया था, जे वाले का आंसर हो जाएगा मिक्स्ड इकोनॉमी। चलिए अब हम चलते हैं हमारे क्वेश्चन आंसर्स पर। तो हमने ऑब्जेक्टिव्स जो इंपॉर्टेंट थे वो पढ़ लिए हैं, जो इंपॉर्टेंट थे, कॉन्सेप्चुअल थे वो हमने पढ़ लिए हैं, और अब हम बढ़ेंगे क्वेश्चंस के क्वेश्चन आंसर्स की ओर। दोस्तों ये मैं आपको समझा रहा हूं, तो इसको समझने के बाद बुक से जरूर पढ़ना है। क्लियर है? Difference between micro economics and write any two characteristics. तो मैं कैरेक्टरिस्टिक्स आपको नहीं बताऊंगा, पर आपको micro economics की डेफिनेशन और मीनिंग के बारे में थोड़ा सा समझा देता हूँ। micro economics में हम स्टडी करते हैं particular firm, particular household, particular individual price, wages, income, और ये मैंने डेफिनेशन पढ़ के बता दिया आपको, पर इसका मतलब मैं आपको भी बताऊंगा। इसमें हम स्टडी करते हैं पर्टिकुलर फर्म की। मान के चलिए कोई दुकान है, उसमें जाके हमने स्टडी की, फिर दूसरी दुकान में जाकर स्टडी की, फिर तीसरी दुकान में जाकर स्टडी की। ऐसे ही हाउस होल्ड, हाउस होल्ड मतलब एक घर है, घर में जो चार पांच लोग हैं उनकी फैमिली और उनके एक्सपेंसेस जो होते हैं, तो एक हाउस होल्ड, हाउस होल्ड मतलब एक घर। तो हम एक पर्टिकुलर घर में जाकर स्टडी करेंगे, भाई आपका कितना खर्चा होता है, आप कितने लोग हो, इस तरीके से। तो micro economics में हम इंडिविजुअल की स्टडी करते हैं, एक एक करके स्टडी करते हैं, बस इतना ही समझना है आपको। बाकी डेफिनेशन आपको रटनी पड़ेगी। आप प्रोफेसर बोल्डिंग की डेफिनेशन को रट सकते हैं, क्योंकि डेफिनेशन मैं हमेशा आपको सजेस्ट करता हूं कि आपको रटना पड़ेगा, पर उसको भी आप समझोगे और उसके बाद रटना आपको, क्योंकि डेफिनेशन हमको एज इट इज लिखना होता है, दैट्स ऑल। आगे बढ़ते हैं। तो, तो मैं दो कैरेक्टरिस्टिक्स के आपको नाम बता देता हूँ, स्टडी ऑफ स्मॉल वेरिएबल और study study of individual units. इन दोनों को आप पढ़ लेना, आपका काम हो जाएगा, और इसमें कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं। दो कैरेक्टरिस्टिक्स और definition of micro economics more than enough है। और आगे बढ़ते हैं सेकंड क्वेश्चन पे, what are the central problem of an economy. हमारी देश की जो प्रॉब्लम्स हैं वो कौन कौन सी हैं, तो मैं आपको बता देता हूँ हमारे देश की क्या प्रॉब्लम्स हैं। तो जो सेंट्रल प्रॉब्लम्स है हमारे देश की वो है ये है कि हम क्या प्रोड्यूस करें या क्या हम बनाएं, ठीक है। दूसरा हम कैसे बनाएं, है ना। इकोनॉमिक डेवलपमेंट एक हमारा सेंट्रल प्रॉब्लम ऑफ इकोनॉमी हो जाता है, और हम सभी को रोजगार कैसे दें, तो ये कुछ सेंट्रल प्रॉब्लम्स होती हैं इकोनॉमिक की। तो दो नंबर में इससे ज़्यादा आपको लिखने की जरूरत नहीं है, आप चार पांच पॉइंट लिख देंगे, सेंट्रल प्रॉब्लम बता देंगे कौन कौन सी प्रॉब्लम है इकोनॉमी की, तो आपका आंसर क्लियर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। What do you mean by production possibility curve. तो बेसिकली ये दोनों क्वेश्चंस आपको समझ में आ गए होंगे, आपको एक बार बुक से या आपके पास जो भी आपके पास नोट्स हैं उससे पढ़ लेंगे तो आपका पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। मैं कॉन्सेप्ट क्लियर करने की जिम्मेदारी ले रहा हूं। What do you mean by the production possibility curve, what do you mean by production possibility curve, बहुत आसान भाषा में समझाऊंगा तो ध्यान से सुनना। प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व बेसिकली क्या है कि मान के चलिए यार आज हमारे देश में, मैं आपको एकदम प्रेजेंट कंडीशन समझाता हूं और प्रेजेंट कंडीशन की समस्या को आपको सामने रख के प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व समझाता हूं। आज के समय में आप देख रहे होगे यार पहले कोई लेता था क्या वो वाली गाड़ियां, इलेक्ट्रिक वाली गाड़ियां, पर आप आजकल मेरे गुना में ही यार इतनी सारी इलेक्ट्रिक गाड़ियां हैं कि मैं बता नहीं सकता आपको। आ, मतलब हर गली में दिख जाएगी अब तो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ गाड़ियाँ।
तो यार समझने वाली बात क्या है, समझने वाली बात यह है यार कि हमको ना आ, पेट्रोल का प्रोडक्शन कम करना था। अब पेट्रोल हम कम ले रहे हैं, पहले से कम ले रहे हैं। अब आपको पता होगा कि हम पेट्रोल में क्या मिला रहे हैं, तो हमारा जो एथेनॉल है वो हम बनाते हैं आ, गन्ने से, ठीक है ना, तो उसको हम काहे में मिला रहे हैं, पेट्रोल में मिला रहे हैं, ठीक है। क्यों क्यों कर रहे हैं ये सब, हम हम पगला गए हैं? नहीं नहीं नहीं, हम पेट्रोल का प्रोडक्शन कम करना चाहते हैं। एक्चुअली होता क्या है कि प्रोडक्शन, सॉरी हम प्रोडक्शन तो करते नहीं है, हम बाहर से जो चीजें मंगाते हैं ना, अब वो हम करना, कम करना चाहते हैं, है ना, इसलिए हम अल्टरनेटिव ला रहे हैं, ठीक है। सुनना मेरी बात को बड़े ध्यान से, मैं बहुत अच्छे से क्लियर कर दूंगा आपको, ठीक है। इसलिए हम अल्टरनेटिव ला रहे हैं किसका, बैटरी वाली गाड़ियों का, इसलिए हम इनका प्रोडक्शन बढ़ा रहे हैं इंडिया में भी। इंडिया में भी आपने देखा होगा बहुत सारी कंपनियां नई नई खुल गई जो बैटरी वाला ये बैटरी वाली गाड़ियां। आजकल तो छोटी सी दुकान में ही आपको एक शोरूम मिल जाता है, मिल जाता है ना कि नहीं, आ, ये बैटरी वाली गाड़ियों का, है ना। क्यों कर रहे हैं हम ऐसा? जिससे हम प्रोडक्ट पेट्रोल का इंपोर्ट कम कर सकें, है ना, पेट्रोल पर लोग बाग कम डिपेंड हों, इसलिए हम एक एक चीज का प्रोडक्शन बढ़ा रहे हैं। तो यही होता है production possibility curve. जब हम एक चीज मान के चलो हमारे पास टी और कॉफी है, अब यार मान के चलो कॉफी हमको ना प्रोडक्शन करने में काफी ज्यादा दिक्कत आ रही है, पर चाय को प्रोडक्शन करने में दिक्कत नहीं आ रही, तो हम क्या करेंगे, टी टी ज्यादा उगाएंगे, कॉफी कम उगाएंगे, तो लोग बाग अपने आप टी खरीदेंगे, ठीक है। अब आपको पता होगा जिसकी डिमांड ज्यादा होती है उसका प्राइस भी नॉर्मल रहता है, जिसकी डिमांड कम होती है उसका प्राइस ज्यादा रहता है। ओ सॉरी, अरे मान के चलो यार जैसे चाय है, अब चाय मान के चलो कम हो जाए, कॉफ़ी कॉफ़ी बिकने लगे, ठीक है, तो चाय महंगी हो जाएगी कि नहीं? यार मैं चाय की कंपनियों को बंद कर दूं मान के चलो फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, और एक कंपनी सिर्फ चाय बेच रही हो, ठीक है, तो उसकी डिमांड बढ़ेगी तो उसका प्राइस भी तो बढ़ जाएगा। मान के चलो सिर्फ रेड लेबल है, रेड लेबल ही चाय बेचे बस, ठीक है, एक ही चाय मिल रही है पूरे मार्केट में रेड लेबल, तो उसका प्राइस बढ़ेगा कि नहीं? डेफिनेटली बढ़ेगा। समझ में आ गई बात? यही है production possibility curve. इसमें नाउ दोस्तों अब हम समझेंगे difference between micro and macro economics क्या होता है। तो सबसे पहले जैसे मैं बात करूं मीनिंग की, है ना, तो आ, हम इधर इंडिविजुअल की स्टडी करते हैं, है ना, इंडिविजुअल यूनिट्स की हो गई, इंडिविजुअल हम फर्म की हो गई, इंडस्ट्री की हो गई, इंडिविजुअल स्टडी करते हैं, ठीक है। कहां पर? micro economics में। Micro economic, M I C R O, micro economics में हम जो एम आई है ना, आई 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 मतलब इंडिविजुअल है, याद रखना, है ना। देखो कितना अच्छा तरीका बता रहा हूँ, M I C R O, I का मतलब इंडिविजुअल, तो माइक्रो में हम काय की स्टडी करते हैं? इंडिविजुअल की। मैक्रो में हम काय की स्टडी करते हैं? A, A for aggregate, aggregate मतलब इकट्ठा वाला जो चीजें होती है ना, इकट्ठा मतलब सब कुछ प्लस हो गई, उनकी स्टडी करते हैं। मतलब हम एक की स्टडी नहीं करते मैक्रो में, हम एक दो एक दो तीन चार पांच छह चीजों को मिलाकर एग्रीगेट की स्टडी करते हैं। मैं आपको बताता हूं, जैसे एग्रीगेट सप्लाई की स्टडी, एग्रीगेट डिमांड की स्टडी, जनरल प्राइस लेवल की, टोटल एम्प्लॉयमेंट की, नेशनल इनकम की, ये सब क्या है? ये एग्रीगेट ही तो है, पर कैपिटा इनकम से ही बनता है ना। पर कैपिटा इनकम मतलब क्या हो गई? प्रति व्यक्ति आय। और नेशनल इनकम क्या, क्या हो गई?
नेशनल इनकम क्या हो गई हमारी, आ, ये हमारी पूरे देश की इनकम, पूरे इंडिया की इनकम, है ना। और पर कैपिटा इनकम मतलब मेरी इनकम, आपकी इनकम, आपके थर्ड पर्सन की इनकम, फोर्थ पर्सन की इनकम, मतलब प्रति व्यक्ति, है ना। तो नेशनल इनकम में हम, नेशनल इनकम कौन स्टडी करता है नेशनल इनकम की? मैक्रो। तो ए फॉर होता है एग्रीगेट, तो यहाँ पे हम एग्रीगेट की स्टडी करते हैं और आई में हम इंडिविजुअल की स्टडी करते हैं। यहाँ तक बात क्लियर हो गई, मीनिंग आपको मैंने समझा दी। अब हम स्कोप देखते हैं, ठीक है। बनी बनाई बात है यार, देखो micro economics का स्कोप कैसा होगा, नैरो, मतलब छोटा स्कोप होगा, है ना, क्योंकि इंडिविजुअल मार्केट है, इसमें एक एक करके हम स्टडी कर रहे हैं। और macro economic, M A C R O, macro में ये जो स्कोप होगा ये वाइड स्कोप होगा। क्यों? क्योंकि हम स्टडी कर रहे हैं नेशनल की, मतलब डोमेस्टिक की तो कर ही रहे हैं स्टडी, और इंटरनेशनल की भी स्टडी हम करते हैं मैक्रो, एक M A C R O macro economics के अंदर। आगे बढ़ते हैं, अब मैं बात करता हूं एम की, मतलब हमारा मेन फोकस क्या रहता है, मेन मोटिव क्या रहता है माइक्रो micro economics की जब हम स्टडी करते हैं तो। तो देखो यार बेसिकली आपका जो मेन मोटिव रहता है ना वो ये होता है इंडिविजुअल स्टडी करना है, और जैसे कि हम यार हम प्रॉब्लम देख सकें, है ना, और उसके हिसाब से हम पॉलिसीज बना सकें, तो ये micro economics में स्टडी होती है। अब मैक्रो economics में किस तरीका का एम होता है, है ना, क्यों मैक्रो economics की स्टडी की जाती है? क्योंकि यार देखो इसमें देखा जाता है एग्रीगेट बिहेवियर क्या है, है ना, उसके हिसाब से हम स्टडी करें, जो प्रॉब्लम्स हैं उनको देखें, है ना। micro economics में बड़े लेवल पे बड़ी प्रॉब्लम्स क्या हैं, एम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम है भैया तो उसको पूरा करें, पॉलिसीज बनाकर हम उन, उस जो प्रॉब्लम्स हैं उनको कवर करें, उनको सही करें, है ना। तो ये होता है बेसिकली। तो माइक्रो एंड मैक्रो economics एक बार जाके पढ़ लेना, पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा आपको, आपको मजा आ जाएगा, कोई दिक्कत आपको नहीं आने वाली है। अच्छा एक बार एक, एक पॉइंट और समझ देता हूँ, सब्जेक्ट मैटर, ठीक है ना। तो हम इसमें सब्जेक्ट मतलब सब्जेक्ट मैटर का सिंपल सा मतलब है काम क्या है micro economics का, ठीक है। तो बेसिकली क्या क्या है, individual demand, individual supply, individual income, individual consumption, मतलब एक एक करके सारी चीजों की स्टडी। और मैक्रो economics से हम किस चीज़ की स्टडी करेंगे, एग्रीगेट। एग्रीगेट मतलब प्लस, प्लस मतलब इकट्ठा करके, तो एग्रीगेट डिमांड, एग्रीगेट सप्लाई, है ना। ऐसे ही हम मॉनेटरी पॉलिसी आपने सुना होगा, तो ये मैक्रो economics का ही पार्ट है, है ना। और नेशनल इनकम हो गई, जनरल प्राइस लेवल हो गया, पब्लिक रेवेन्यू हो गई, ये सब मैक्रो economics का पार्ट होता है। आगे बढ़ते हैं, आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। अब हम पढ़ते हैं economics एक्टिविटी क्या होती है और नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या होती है। देखिए इकोनॉमिक एक्टिविटी होती ये होती है कि जिसमें आप, मैं चलो मैं स्कूल में पढ़ा रहा हूँ और स्कूल वाले मेरे को सैलरी दे रहे हैं, या फिर बच्चे मेरे से ऑफलाइन में पढ़ रहे हैं, बच्चे मेरे को सैलरी दे रहे हैं, तो ये हो गई इकोनॉमिक एक्टिविटी। अब फॉर एग्जाम्पल मैं अपने भाई को पढ़ा रहा हूँ और उससे मैं कोई पैसा नहीं ले रहा, तो वो हो गई नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी। क्लियर है वाली बात? तो इकोनॉमिक एक्टिविटी और नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी इतनी है, इसमें ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है। अब बस हाँ, एक बार जाके बुक में से जरूर पढ़ लेना या अपने नोट्स में से पढ़ लेना इकोनॉमिक एक्टिविटी और नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी के बारे में। बस मैंने जो आपको एग्जांपल दिया है इसको यदि पकड़ के चलोगे तो आराम से बहुत शानदार तरीके से बना पाओगे। अब हम समझते हैं Central planned economy क्या होती है और मार्केट इकोनॉमी क्या होती है। तो भाई सबसे पहले समझते हैं Central planned economy क्या होती है। देखो ये जो इकोनॉमिक एक्टिविटी होती है ना, ये गवर्नमेंट के द्वारा प्लान होती है, ठीक है ना, बस इतना समझो। Central प्लान इकोनॉमी जो होती है वो गवर्नमेंट के द्वारा आ, क्या होती है, प्लान होती है। और मार्केट इकोनॉमी किसके द्वारा, तो जो मार्केट में इकोनॉमी होती है, जो इकोनॉमिक एक्टिविटी होती है, वो मैनेज होती है मार्केट के द्वारा, ठीक है। तो ये तो बहुत सिंपल सा मीनिंग था कि Central planned economy जो है उसकी जो इकोनॉमिक एक्टिविटी होंगी वो गवर्नमेंट के द्वारा प्लान होंगी, और ये मार्केट इकोनॉमी में जो इकोनॉमिक एक्टिविटी होंगी वो मार्केट के थ्रू मैनेज होंगी। क्लियर है। अब अपन पढ़ते हैं मेन एम क्या होता है Central planned economy का। तो भैया मेन एम होता है सोशल वेलफेयर। देखिए सरकार का काम होता है भलाई करना, है ना, समाज की भलाई करना। तो main aim central planned economy का ये रहता है। पर मार्केट की बात करें, देखिए हमेशा याद रखना एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन हमेशा प्रॉफिट के लिए काम करेगा, तो प्रॉफिट इनका प्राइमरी मोटिव होता है और सेकेंडरी मोटिव थोड़ा बहुत सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी वाला या सोशल वेलफेयर वाला हो सकता है। पर एम आपको मैंने क्लियर कर दिया, तो एम क्या रहता है। कंट्रोल के बारे में यदि मैं बात करूं तो भाई आ, डिमांड और सप्लाई जो मतलब गवर्नमेंट मैं बात करूँ गवर्नमेंट की तो डिमांड सप्लाई के हिसाब से कंट्रोल होता है Central planned economy. और ये अगर मैं बात करूँ मार्केट इकोनॉमी की तो ये कंट्रोल होता है सप्लाई के द्वारा, है ना। तो ये गवर्नमेंट के द्वारा कंट्रोल नहीं होता, मार्केट इकोनॉमी या सप्लाई के द्वारा कंट्रोल होता है, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, डेवलपमेंट की बात कर लेते हैं। तो इसमें जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट होगा वो गवर्नमेंट के द्वारा होगा, और मार्केट इकोनॉमी में गवर्नमेंट का कोई रोल नहीं होता डेवलपमेंट में, ठीक है ना। तो ये कुछ पॉइंट थे और हमने समझ लिया Central planned economy क्या होता है और मार्केट इकोनॉमी क्या होता है। मैंने शॉर्ट्स में आप शॉर्ट में समझाने की आपको पूरी कोशिश की है इस चैप्टर को, और I think मैं उसको पूरा कर पाया हूँ। तो ये वीडियो यदि आप देख लेते हैं तो आपका काम हो जाएगा, आप काफ़ी हद तक आपको मतलब आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। आपको एक बार अपने बुक से अपने नोट से पढ़ना पड़ेगा और आप अच्छे से अपने एग्जाम में मार्क्स गेन कर पाएंगे। Thank you so much इस वीडियो को देखने के लिए। अगर वीडियो अच्छा लगा हो, मैं ये इनिशिएटिव।